हमारी क्लास सिक्स की ये बुक जिसका नाम है social and political life part one. इस बुक में हमने अभी तक क्या-क्या देखा। हमने शुरुआत की कि सोशल साइंस क्या होती है। जब फर्स्ट हमने इंट्रोडक्शन लेक्चर लिया तो उसमें सोशल साइंस के बारे में पढ़ा और उसमें हमने ये देखा कि हम इस क्लास में कौन-कौन सी बुक पढ़ने वाले हैं, और उसके अंदर हम इस बुक पे पहुंचे और इस बुक का इंट्रोडक्शन जब हमने शुरू किया कि हमने इस बुक में कौन-कौन से चैप्टर पढ़ेंगे, उसके बाद हम यूनिट वन पे पहुंचे और यूनिट वन में हमारी जो यूनिट वन का नाम था Diversity, उसके चैप्टर नंबर वन पर हम पहुंचे हुए हैं जिसका नाम है अंडरस्टैंडिंग Diversity. कि Diversity को समझना है हमें कि Diversity क्या होती है, और जब हमें समझ में आएगा तो पहले दो चैप्टर तो बहुत आसान चैप्टर हैं। Diversity जिसका नाम है विविधता, अनेकता, एक ही तरह के कई लोग, ये Diversity है, ये Diversity है, इसी को हम समझ रहे हैं। और इसमें हमारे सामने बहुत सारे क्वेश्चन आए जो हमने पिछले क्लास में देखे। तो आगे चलने से पहले और पिछली क्लास का और थोड़ा सा डिस्कस करने से पहले, जैसा मैंने कहा था कि मैं हर वीडियो में, हर लेक्चर में आपको एक बात जरूर बोलूंगा कि आप ये बुक ओपन कर लीजिए। हमारा ये जो चैप्टर है चैप्टर वन, इसको आप ओपन कर लीजिए और इस चैप्टर के साथ साथ बुक तो ओपन करनी ही है, साथ में कॉपी, पेन, पेंसिल जो आप लेना चाहें वो ले सकते हैं, ताकि जो जहां पे मीनिंग बताया जाए या जहां पे कुछ और चीज बताई जाए वो आप लिख सकें। तो हमारा ये इस चैप्टर का लेक्चर नंबर थ्री है, जहां पर हमने फर्स्ट लेक्चर में इंट्रोडक्शन किया था और सेकंड लेक्चर में चैप्टर की शुरुआत की। और चैप्टर की शुरुआत में हमने देखा कि हमने देखा कि पहले ही आपको बताया कि अपने आसपास देखो, क्या आपको कोई आप जैसा दिखाई दे रहा है? आपने देखा, आपको कोई नहीं दिखाई दिया। आपने बोला नहीं, मेरे जैसा तो सिर्फ आईने में दिखाई देता है। एक आईने में आप अपने आप को देखते हैं तभी एक आपके जैसा दिखाई देता है, अदरवाइज आप जैसा कोई है ही नहीं, सब अलग-अलग हैं। ये तो है दिखने के ऊपर कि सब एक जैसे नहीं दिखते। इसके साथ-साथ सब अलग-अलग पृष्ठभूमि से भी हैं, कोई किसी धर्म से है, कोई किसी संस्कृति से है, सब अलग-अलग पृष्ठभूमियों से हैं, कोई किसी अलग जगह से है, आप किसी गांव के हो, कोई दूसरा किसी गांव से है, आप कुछ और भाषा बोलते हो, वो कोई और भाषा बोलता है, आप किसी और धर्म के हो, वो किसी और धर्म का, सब अलग-अलग है, सब अलग-अलग हैं। और यही हमने देखा कि कहीं ना कहीं Diversity हमारी बनाती है, यही हमारी विविधता।
अब ये जो विविधता है ये हमारे जीवन में क्या-क्या ऐड कर रही है, भारत में ये विविधता आई कैसे, कुछ सवाल जो हमने देखने थे। ये विविधता में, Diversity में हम देखेंगे कि Diversity में कहां डिफरेंसेस क्या हैं, और वहीं पर हम ये भी देखेंगे कि Diversity में यूनिटी कैसे है, इस अनेकता में एकता कैसे हो सकती है, वो भी हम समझेंगे। ये कुछ सवाल हैं जो हमें इस चैप्टर में समझने हैं। इस चैप्टर में पढ़ के हम इस बात को समझ पाएंगे। और हमने शुरुआत की थी यहां पर, जहां पर ये तीन चित्र बने हुए थे जो कि आप जैसे ही और बच्चों ने बनाए हुए हैं, जैसे आप हैं, आपकी उम्र के, आप जितने ही बच्चों ने ये चित्र बनाए हैं। और मैंने आपको एक होमवर्क दिया था कि ये खाली चित्र है, ये खाली बॉक्स है, इस खाली बॉक्स में आपको अपना चित्र बनाना था, आपको अपना चित्र बनाना था, ठीक है। इस खाली बॉक्स में आप अपना चित्र बनाएंगे, ये मैंने बोला था। किस किस ने बनाया? कोई बना के लाया? अरे बहुत अच्छे बच्चों, आपने बनाया होगा। अब करना क्या है आगे? ये चित्र तो बनाया, अब करना क्या है आगे देख लेते हैं। Is your drawing, क्या आपकी जो ड्राइंग है, आपने जो चित्र बनाया, सिमिलर, सिमिलर का मतलब क्या होता है? सिमिलर का मतलब होता है समान, एक जैसा। सिमिलर का मतलब होता है एक जैसा, समान। क्या आपकी ड्राइंग एक जैसी है to any of the others? Any of the others, others मतलब दूसरी, दूसरी किसी भी एक जैसी है, यानी कि अगर आपको मैच करना हो इससे, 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 क्या आपकी ड्राइंग इनमें से किसी से मैच हो रही है? क्या आपकी ड्राइंग इनमें से किसी जैसी है? मेरी तो ऐसी बनी, मेरी तो किसी से नहीं मैच हो रही, मेरी तो किसी से भी मैच नहीं हुई, ना इससे हुई, ना इससे हुई, ना इससे हुई। आप अपनी ड्राइंग देखो, आप इनमें से किससे मैच कर पाए? नहीं कर पाए। क्या आपकी ड्राइंग किसी के भी समान है, किसी के भी जैसी है? नहीं है। चलो आगे देखते हैं। The chances are, chances क्या होता है? चांसेस होता है संभावना, मौका, संभावना, मौका, chances. The chances are that your drawing is quite different. कि संभावना है कि आपकी जो ड्राइंग है, आपकी ड्राइंग वो क्या है, वो क्वाइट डिफरेंट है। क्वाइट का मतलब होता है बिल्कुल, क्वाइट मतलब बिल्कुल, डिफरेंट मतलब अलग। तो इसकी संभावना है, इसके चांसेस हैं कि जो आपने जो ड्राइंग बनाई, जो आपने यहां पर ड्राइंग बनाई होगी वो बिल्कुल अलग होगी। किससे? फ्रॉम the other three, बाकी तीनों से। कौन से तीनों से? इन तीनों से। इन तीनों से मैच करना था। तो यहां पर बोल रहा है कि ये संभावना है कि आपकी जो ड्राइंग है, जो आप आपने बनाई होगी, वो इन तीनों से बिल्कुल अलग होगी, इन तीनों से मैच ही नहीं कर रही होगी, इन तीनों से बिल्कुल अलग होगी। एक बार चेक करो फिर से, आपकी इन तीनों से बिल्कुल अलग है, बिल्कुल अलग होगी। विच यू कैन सी, जो कि आप देख सकते हैं, जो कि आप देख सकते हैं, यू कैन सी, आप देख सकते हैं, are quite different from each other. कौन से? ये जो तीन, अदर तीन, जो बाकी तीन हैं, ये भी आप देख सकते हैं कि तीनों भी एक दूसरे से बिल्कुल अलग हैं। अब देखो, मैच करो, ये ये वाला किससे मैच कर रहा है? ना इससे मैच कर रहा, ना इससे मैच कर रहा। ये भी ना इससे मिलता, ना इससे मिलता, और ये भी ना इससे मिलते ना इससे। ये तीनों भी आपस में अलग हैं और आपकी ड्राइंग भी इन सबसे अलग है। तीनों आपस में अलग हैं और आपकी ड्राइंग भी सबसे अलग है। आगे देखते हैं, दिस इज बिकॉज, ऐसा क्यों है? ऐसा क्यों है? किसी की ड्राइंग मैच क्यों नहीं कर रही है? किसी की ड्राइंग मिल क्यों नहीं रही एक दूसरे से? तो आंसर दिया है इसमें, दिस इज बिकॉज, ऐसा इसलिए है, ईच वन ऑफ अस, हम में से हर एक, has a unique drawing style. हम में से हर एक का क्या है? यूनिक ड्राइंग स्टाइल है। यूनिक मतलब अनोखा। यूनिक क्या होता है? कि जैसा और कोई ना हो। यूनिक होता है जैसा और कोई ना हो, वो होता है यूनिक। उस जैसा कोई नहीं है, वो यूनिक है। या फिर मैं कहूं कि ये पेन तो एक ही है, ऐसा तो कोई और पेन है ही नहीं, तो मैं कहूंगा ये पेन यूनिक है, ये सबसे अनोखा पेन है, इससे मिलता जुलता दूसरा नहीं है, तो मैं क्या बोलूंगा? ये यूनिक है। तो यहां पर क्या बोल रहा है कि आपकी ड्राइंग उनसे क्यों नहीं मिली, या फिर इन बच्चों की ड्राइंग आपस में एक दूसरे से क्यों नहीं मिलती, किसी की भी ड्राइंग एक दूसरे से क्यों नहीं मिलती? ऐसा इसलिए है, this is because each one of us, यानी कि हम में से हर एक का क्या है? यूनिक ड्राइंग स्टाइल है, अनोखा चित्र करने का अंदाज है।
ड्राइंग का जो अंदाज है वो हमारा सबसे अनोखा है। हर एक का ड्राइंग करने का अंदाज अनोखा होता है, स्टाइल अलग होता है। कोई भी ड्राइंग करता है तो देखना, आप अपने दोस्तों को बोलना चलो ड्राइंग बनाते हैं, दोनों किसी भी एक चीज की ड्राइंग बनाना, मैच नहीं करेगी। क्यों? क्योंकि आप दोनों का ड्राइंग करने का अंदाज, ड्राइंग करने का स्टाइल वो अलग है, वो यूनिक है, अनोखा है। आप अलग तरह के अलग तरीके से ड्राइंग करोगे, वो अलग तरीके से। तो ड्राइंग करने का स्टाइल सबका अनोखा है, इसीलिए किसी की भी ड्राइंग मैच नहीं कर रही, इसीलिए किसी की भी ड्राइंग मैच नहीं कर रही। We not only, हम ना सिर्फ don't look exactly like each other, हम ना तो एक दूसरे की तरह एग्जैक्टली दिखते हैं, एग्जैक्टली मतलब बिल्कुल, एग्जैक्टली मतलब बिल्कुल, लुक मतलब दिखना, लाइक मतलब जैसा, ठीक है, किसके जैसा, ईच अदर, एक दूसरे जैसा। हम ना सिर्फ एक दूसरे की तरह ना तो दिखते हैं, क्या आपकी तरह कोई दिखता है? नहीं। यानी हम में से कोई भी किसी की तरह कोई नहीं दिखता, सब अलग तरीके से दिखते हैं, सब यूनिक हैं। क्या है सब? यूनिक, अनोखे हैं सब, हमारे जैसा कोई है ही नहीं। तो ना तो हमारी तरह कोई दिखने वाला है, लेकिन ऑल्सो डिफर, कि हम अलग भी हैं, हमारी तरह दिखता भी कोई नहीं है और हम अलग भी हैं। कैसे अलग हैं? इन टर्म्स ऑफ, इन मामलों में, किन मामलों में, किन मामलों में, इन मामलों में, किसमें? लैंग्वेज we speak, language मतलब भाषा, we speak जो हम बोलते हैं, यानी हम इन मामलों में अलग भी हैं। एक तो हमारे जैसा कोई दिखता नहीं है, और दूसरा कि हम बाकी मामलों में भी अलग हैं। किस किस मामलों में? इन टर्म्स ऑफ लैंग्वेज, भाषा जो हम बोलते हैं, लैंग्वेज मतलब भाषा, स्पीक मतलब बोलना, वो भाषा जो हम बोलते हैं वो भी अलग है, उसमें भी अंतर है। Our cultural backgrounds, हमारे सांस्कृतिक जो पृष्ठभूमि है, हमारी संस्कृति भी अलग है, हमारी संस्कृति भी, संस्कार भी एक दूसरे से अलग मिलते हैं। तो कितना अंतर है लोगों में कि चलो ठीक है दिखने में अलग है, भाषा भी एक बोल रहे हैं, संस्कार अलग हो जाएंगे, या फिर दिखने में तो वैसे ही नहीं मिलने वाले, दिखने में तो हम एक जैसे हो ही नहीं सकते, संस्कार मान लो एक हो गए, हो सकता है भाषा दूसरी हो।
तो मतलब किसी न किसी तरीके से अलग तो हैं ही, दिखने में तो अलग हैं ही, उसके साथ साथ भाषा जो हम बोलते हैं उसमें भी अलग हैं। उसके साथ साथ सबका सांस्कृतिक जो पृष्ठभूमि है, सबकी संस्कृति भी अलग अलग है। तो कितनी तरीके से एक आदमी दूसरे से अलग है। आप अपने दोस्त से किस किस मामलों में अलग हो, चेक करो। आप अपने दोस्त से मैच करो, आप कैसे अपने दोस्त से अलग हो। आपके साथ जो बैठा है उससे देखो आप किस तरीके से अलग हो, कैसे कैसे अलग हो, देखो, सोचो। भाषा, कपड़े पहनने का स्टाइल, लिखने का स्टाइल, ड्राइंग करने का स्टाइल, बोलने का स्टाइल, धर्म, बहुत सारी चीजें हम मैच कर सकते हैं। देखेंगे कि हम बहुत तरीके से अलग हैं, हम हमारे दोस्त से ही कितने अलग हैं। तो अलग होने के बहुत तरीके हो सकते हैं। द रिलीजियस रिचुअल्स, और जो धर्म का जिसका हम पालन करते हैं, धर्म रिचुअल क्या होता है? रिचुअल्स होते हैं रिवाज। रिचुअल्स का मतलब होता है रिवाज। जो धर्म की जो रिवाज है, धर्म की जो संस्कृति है, या फिर धर्म जिस तरीके से हम पालन करते हैं, ऑब्जर्व, ऑब्जर्व का मतलब होता है पालन करना, तो उस धर्म के हिसाब से भी अलग है। यानी जिस तरीके से हम उस धर्म का पालन करते हैं, मान लो एक हिंदू है दूसरा हिंदू है, तो दोनों भी अलग हो सकते हैं। हो सकता है उस धर्म को ये अलग तरीके से पालन करता हो, ये धर्म को अलग तरीके से पालन करता हो, तो उस तरीके से भी अलग है। एंड और ऑफ कोर्स, ऑफ कोर्स होता है बेशक, बेशक या फिर बिल्कुल। क्या है? द वे वी ड्रॉ, कि जिस तरीके से हम ड्रॉ करते हैं, चित्र बनाते हैं, वो भी अलग है। तो क्या लिखा है यहां पर कि ऐसा नहीं है कि हम सिर्फ दिखने में अलग हैं, दिखने में तो अलग हैं ही, बल्कि उसके साथ-साथ हम बहुत सारी चीजों में अलग हैं। लैंग्वेज जो हम बोलते हैं, भाषा बोलते हैं, उसमें भी हम अलग हैं। हमारे जो कल्चरल बैकग्राउंड है, सांस्कृतिक पृष्ठभूमि जो है, उसमें भी हम अलग हैं। द रिलीजियस रिचुअल्स, जो धार्मिक रिवाज जो हमारे हैं, जिनकी हम पालना करते हैं, जिन धार्मिक रिवाजों का हम पालन करते हैं, उसमें भी हम अलग हैं। और इसके साथ-साथ जैसा हमने अभी देखा, जिस तरीके से हम ड्राइंग करते हैं उसमें तो हम अलग हैं ही, जो हमने एग्जाम्पल में देखा। ड्राइंग देखो, मेरी देखो, किसी से मैच ही नहीं कर रही, इनकी देखो, किसी की आपस में मैच नहीं कर रही, तो ऐसे भी अलग है। ठीक है, अब ये कुछ सवाल दे दिया आपको, ये कुछ क्वेश्चंस हैं जो आपको सॉल्व करने हैं, आपको अपनी बुक में लिखने हैं इसके बारे में। तो चलो क्वेश्चन पढ़ते हैं और आप आंसर लिखना, ठीक है। Fill out the following information, कि इसमें जो नीचे दिए गए हैं जो इंफॉर्मेशन, जो जानकारी है अबाउट योरसेल्फ, आपको अपने बारे में जो जानकारी है वो इसमें फिल करनी है, वो इसमें भरनी है। सबसे पहला question, when I go out, जब मैं बाहर जाता हूं, I like wearing, मैं पहनना पसंद करता हूं। जब मैं बाहर जाता हूं तो क्या पहनना पसंद करता हूं, ठीक है। तो आपको अपने हिसाब से आपको क्या पसंद है, जीन्स पसंद हो सकती है, टी शर्ट पसंद हो सकती है, शर्ट पसंद हो सकती है, पैंट, फॉर्मल, शूज। कोई बोलेगा नहीं मुझे तो सैंडल्स पसंद है, कोई बोलेगा नहीं मैं तो चप्पल में ही जाऊंगा, है ना। कुछ भी लिख सकते हैं जो आपको पसंद है। कि आप बोलो कि नहीं मुझे तो ब्लैक कलर की ड्रेस चाहिए, तो लिख दो ब्लैक यूनिफॉर्म, ब्लैक ड्रेस। तो जो भी आपको जब बाहर जाते हो जो चीज पहननी पसंद है, किसी को टोपी पहन के जाना पसंद है, तो जो भी आपको पसंद है वो आप यहां लिखो। अपनी अपनी बुक में लिखते चलना, लिखो आपको क्या क्या पसंद, जो मैंने लिखा वो मत लिखना, जो आपको पसंद हो। आप बाहर जाते हो तो क्या पहनना पसंद करोगे वो लिखो। लिख लिया, चलो अब अगले सवाल पे आते हैं। At home I speak in, घर पर मैं कैसे बोलता हूं, कौन सी भाषा में बोलता हूं। कई बोलेंगे कि मैं तो हिंदी में बोलता हूं, कई बोलेंगे कि मैं पंजाबी बोलता हूं घर पे या पंजाबी बोलती हूं। उसके बाद कई बोलेंगे कि मैं तो आ, मान लो कि हरियाणवी बोलते हैं, कई बोलेंगे हम तमिल बोलते हैं, कई बोलेंगे हम तेलुगु बोलते हैं। कोई भी भाषा बोल सकते हैं। घर पे तो किसी भाषा में जो हमारी मातृभाषा उसमें बात कर लेंगे। तो सबकी भाषाएं आप चेक करो, अपनी लिखो आप किस भाषा में बात करते हैं। मेरी मत लिखना, आपको अपनी लिखनी है, आप किस भाषा में बात करते हैं, ठीक है। यहां पर दिया, चलो अगला देखते हैं। My favourite sport is, मेरा सबसे पसंदीदा खेल कौन सा है? आपको बताना है आपका पसंदीदा खेल। किसी का क्रिकेट हो सकता है, किसी का हॉकी हो सकता है, किसी का फुटबॉल हो सकता है, किसी का वीडियो गेम हो सकता है मोबाइल में, है ना, कुछ भी हो सकता है। किसी का बैडमिंटन हो सकता है, किसी का चेस हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। किसी को कुछ भी खेलना पसंद हो सकता है, लेकिन आपको लिखना है कि आपको क्या पसंद है। लिख लिया, चलो अब अगला सवाल देखते हैं। I like reading books about, कि मुझे बुक्स पढ़ना पसंद है, किसके बारे में? कोई बोलेगा कि मुझे नॉवल पढ़ना पसंद है, नोवेल पढ़ना पसंद है। कोई बोलेगा मुझे स्टोरी बुक पढ़ना पसंद है। कोई बोलेगा मुझे पैट्रियोटिक बुक्स पढ़ना पसंद है, देशभक्ति वाली। कोई बोलेगा कि मुझे पोयम पढ़ना पसंद है। कुछ भी बोल सकते हैं, है ना। तो अपने हिसाब से जो आपको पसंद हो, किसी को कॉमिक भी पसंद हो सकती है, जो भी बुक आपको पसंद हो वो लिख दो यहां पे, आपको कौन सी बुक पढ़ना पसंद है। ठीक है, अब ये सब लिख लिए, आंसर्स लिख लिए। चलो अब हम पढ़ते हैं इसको आगे कि ये क्वेश्चंस हमसे लिखवाए क्यों। अब हम इसको पढ़ते हैं। Now ask your teacher. Ask मतलब पूछना, आस्क का मतलब होता है पूछना। अब अपने टीचर से पूछिए, टीचर से पूछना है, क्या पूछना है? टू हेल्प you, जो आपकी मदद करे। कि टीचर के पास जाओ और बोलो कि हमारी मदद करो, किस चीज में? टू चेक, चेक करने में, जो जो आपने लिखा है इन सबको चेक करने में। और सिर्फ आपका नहीं, पूरी क्लास का चेक करना है। टीचर के पास जाओ, पूरे सब अपनी अपनी बुक लेके जाएंगे और टीचर को दिखाएंगे, टीचर चल, टीचर जी आप इसको चेक कीजिए। किससे चेक करना है? सबको मिला के, सभी क्लास वालों की बुक लेके, उसके बाद चेक कर कर क्या बोलना है, how many of you, आप में से कितने हैव सिमिलर आंसर्स, आप में से कितनों का सेम आंसर्स हैं, समान उत्तर हैं। सिमिलर का आंसर हमने देखे थे एक जैसे, सिमिलर का मतलब होता है समान या फिर एक जैसा, कि आप में से कितने बच्चों का एक जैसा आंसर आ रहे हैं सारे, ये टीचर चेक करेगा। आपने लिखे, आपके दोस्त ने भी लिखे, दूसरे दोस्त ने भी लिखे, पूरी क्लास ने लिखे। अब पूरी क्लास के बाद टीचर के पास जाइए और टीचर से पूछिए, मैम आप चेक करो या सर आप चेक करो कि देखो हमने ये आंसर लिखे हैं, मेरे से कितनों के मैच हो रहे हैं जो बिल्कुल मेरे जैसे लिखे हुए हैं। तो यहां पर क्या लिखना है, यहां पर how many of you have similar answers, कि आपके जैसे कितने हैं जिन्होंने बिल्कुल एक जैसे आंसर लिखे हैं, यानी जिसने जो लिस्ट में जितना है बिल्कुल सेम ऐसे का ऐसा किसने लिखा है, वैसों को आपने ढूंढना है। कितने हैं ऐसे क्लास में। पहला सवाल, is there anyone, क्या कोई ऐसा है whose list matches yours exactly, क्या कोई ऐसा है जिसकी लिस्ट, कौन सी लिस्ट, ये आंसर वाली लिस्ट, ये आंसर वाली लिस्ट, जिसकी लिस्ट मैच करती हो, क्या करती हो, मैच करती हो। मैच का मतलब क्या होता है, मैच का मतलब होता है मिलना, जिसकी मैच बिल्कुल सेम टू सेम मिलती हो, यानी कि योर्स, आपकी तरह आपसे मिलती हो एग्जैक्टली। एग्जैक्टली का मतलब बिल्कुल।
क्या कोई ऐसा है क्लास में जिस जो जो आंसर आपने दिए उसने भी बिल्कुल सेम लिखे हो, मतलब पूरे आंसर्स आपके और उसके मैच कर जाएं, क्या कोई ऐसा है क्लास में? क्या कोई ऐसा मिला? ये सवाल करना है। उसके बाद प्रोबेबली not. Probably का मतलब होता है शायद। प्रोबेबली का मतलब क्या होता है? शायद। ठीक है, शायद नहीं, शायद आपको ऐसा कोई ना मिले जिसकी पूरी लिस्ट मैच कर जाए, मतलब जो जो आंसर आपने लिखे बिल्कुल सेम टू सेम किसी और के आंसर मिल जाएं, ऐसा होने के चांस बहुत कम है। शायद ऐसा हो ही ना कि आपकी लिस्ट और उसकी लिस्ट मैच कर जाए किसी की, बट लेकिन many of you may have similar answers, लेकिन आप में से बहुत सारे, आप में से बहुत सारे क्या होंगे, हैव, मे हैव, शायद हो सकता है सिमिलर आंसर्स, कि सेम आंसर हो। हो सकता है कि जो आपने लिखा कि आप पहनना पसंद करते हो ये किसी ने लिख दिया हो, कि जो आपने आंसर में लिखा है वो उसी ने लिख दिया हो। जैसे एग्जांपल ले लेते हैं कि आपने मान लो लिख दिया जीन्स पहनना पसंद करते हैं, हो सकता है किसी और ने भी लिख दिया हो जीन्स पहनना पसंद करता है। कि आंसर हो सकता है सेम हो लेकिन सारे आंसर मैच कर जाएं, ऐसा नहीं हो सकता। एक एक आंसर हो सकता है कि ये जीन्स पहनने वाले बहुत मिल जाएंगे, जिसने लिखा होगा हाँ जीन्स, मेरा भी जीन्स है, मेरा भी जीन्स है, मेरा भी जीन्स है, बहुत मिल जाएंगे। लेकिन हो सकता है कि अगला क्वेश्चन अलग हो, उसका अगला आंसर गलत हो। आपने हिंदी लिखा है तो उसने हो सकता है पंजाबी लिखा हो, चलो ये भी मैच कर गया, तो तीसरा अलग हो सकता है। आपको क्रिकेट पसंद है तो हो सकता है आपके दोस्त को फुटबॉल पसंद हो। आंसर्स मैच कर सकते हैं। हो सकता है कि आपने क्रिकेट लिखा है तो क्रिकेट लिखने वाले और भी होंगे क्लास में, लेकिन पूरी लिस्ट मैच हो जाएगी, यानी कि जो जो आंसर आपने दिए हैं एग्जैक्टली बिल्कुल वही आंसर किसी एक के मिलने मुश्किल हो जाएंगे। आंसर मैच कर सकते हैं। हो सकता है कि आपने जीन्स लिखा है तो क्लास में पांच ने और जीन्स लिखा हो, आंसर तो मैच कर गया, लेकिन एक ही तो किया, बाकी तो अलग है। हो सकता है दो मैच कर जाएं, तीन मैच कर जाएं, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि चारों के चारों मैच कर जाएं। ऐसे होने के चांस बहुत कम है, शायद ये मैच नहीं कर पाएगा। ठीक है, समझ में आया? How many like reading the same kind of books, कि आप में से कितने हैं ऐसे, आप में से ऐसे कितने हैं जो पढ़ना पसंद करते हैं। रीडिंग मतलब पढ़ना, पढ़ना पसंद करते हैं, सेम काइंड, समान प्रकार की, काइंड मतलब प्रकार, तरह, एक ही तरह की बुक।
आप में से कितने ऐसे हैं जो एक ही तरह की बुक को पढ़ना पसंद करते हैं? बहुत कम होंगे। कोई स्टोरी वाला होगा, कोई कॉमिक पढ़ता होगा, कोई देशभक्ति पढ़ता होगा, कोई पोयम पढ़ता होगा, सब अलग अलग तरह की बुक पढ़ते होंगे। तो आप में से कितने हैं जो सेम टाइप की बुक पढ़ना पसंद करते हैं? How many different languages are spoken by the student in your class? कि how many, कितनी तरह की, कितनी तरह की अलग अलग लैंग्वेजेस, डिफरेंट मतलब अलग, लैंग्वेज मतलब भाषा, कि अलग अलग भाषा, कितनी तरह की अलग अलग भाषा आर स्पोकन बोली जाती हैं। स्पोकन, स्पीक मतलब बोलना, स्पीक मतलब बोलना, स्पोकन मतलब बोली जाती हैं, बोली जाती हैं। ठीक है, लिख लोगे? ठीक है। कितनी तरह की भाषाएं बोली जाती हैं बाय the students, विद्यार्थियों के द्वारा, आपके जो क्लास में बैठे हुए हैं उनके द्वारा, इन your class, आपकी क्लास में, आपकी क्लास में जो स्टूडेंट्स हैं। अब ये आंसर से मैच करो कि कितने तरह के लोग हैं, कितनी तरह की भाषाएं आपकी क्लास में बोली जाती हैं। हो सकता है एक ने हिंदी लिखा हो, हिंदी बहुत सारों ने लिखा होगा, हो सकता है तीन चार ने पंजाबी भी लिखा हो, हो सकता है कोई और भाषा भी मिल जाए। तो ये चेक करो कि आपकी पूरी क्लास में कितनी तरह की भाषाएं बोली जाती हैं। ये भी सवाल यहां पर लिखा है। ठीक है, ये आपको जब आप ये सब फिल कर लोगे तब आपको इनके आंसर्स देने हैं। बाय now, अब तक, बाय now, अब तक, you must have recognised, you must have recognised, कि अभी तक आपने ये पहचान लिया होगा। रिकॉग्नाइज का मतलब होता है पहचानना, रिकॉग्नाइज का मतलब होता है पहचानना। ठीक है, तो अभी तक आपने ये जरूर, मस्ट मतलब जरूर, अभी तक आपने ये जरूर पहचान लिया होगा the many ways in which you are quite like some of your classmates, कि अभी तक आपने ये तो जरूर जान लिया होगा कि उन बहुत सारे तरीकों के बारे में जिस तरीके से in which you are quite, quite मतलब बिल्कुल, बताया था मैंने, क्वाइट मतलब बिल्कुल, like some of your classmate, like मतलब जैसे, जैसे आप बिल्कुल एक जैसे हो बहुत सारे क्लासमेट की तरह। कैसे? हो सकता है आप जीन्स पहनना पसंद करते हो तो आप जैसे बहुत मिल जाएंगे जो जीन्स पहनना पसंद करते हैं। हो सकता है कि आप, आप स्टोरी बुक पढ़ना पसंद करते हो तो हो सकता है आप जैसे और भी बहुत मिल जाएं जो ये स्टोरी बुक पढ़ना पसंद करते हो। हो सकता है कि आपको क्रिकेट पसंद हो तो आप जैसे और भी तो मिल जाएंगे क्लास में जो क्रिकेट पसंद करते हो। तो यहां पर यही लिखा है कि अभी तक आप पहचान गए होंगे कि आप जैसे, जैसे कि आप हैं, थोड़े थोड़े तो वैसे बहुत सारे मिल जाएंगे।
एग्जैक्टली सेम नहीं मिलेंगे, लेकिन हल्के फुल्के आपसे मिलते जुलते आप जैसे क्लासमेट, जैसे कि आप हैं, जिस तरह की चीजें आप पसंद करते हैं वैसे आपको मिल जाएं। एंड अदर वेज, और बाकी तरीकों में in which you are different from them, और बाकियों से आप किस तरह अलग हो ये भी पता लग जाएगा कि वो भी तरीके पता लग जाएंगे, वो भी आंसर्स मिल जाएंगे जिसमें आप उनसे अलग हो। तो अभी तक आप पहचान गए होंगे, जब ये आंसर्स आपने पढ़े और अपने क्लासमेट से मैच किए होंगे तो आपको पता लग गया होगा कि किस तरीके से आप बाकियों से मिलते हो और किस तरीके से आप बाकियों से अलग हो। हो सकता है कि बहुत सारी चीजें मैच कर जाएं, लेकिन सारी चीजें मैच करेंगे नहीं। आपको तो अलग, पता लग जाएगा कि बिल्कुल आप जैसा तो कोई है ही नहीं। थोड़ा थोड़ा हो सकता है पहनने के तरीके में आप जैसा कोई हो, लेकिन पूरी तरीके से तो नहीं है। हो सकता है कि आपकी तरह कोई भा-, उसी भाषा को बोलता हो, भाषा बोलने में सेम हो, लेकिन दूसरे तरीके से अलग हो जाएगा। तो आप तरह, आपकी तरह, आपके जैसा हो सकते हैं, लेकिन पूरी तरह नहीं, थोड़े बहुत। बाकी दूसरे एरिया में, बाकी दूसरे तरीके से वो आपसे अलग भी मिलेगा। हो सकता है आंसर सारे से मैच भी कर जाएं, हो सकता है वो उसकी हाइट आपसे ज्यादा हो या कम हो, हो सकता है वो आपसे मोटा हो या पतला हो, फिर भी अलग मिल जाएगा। बिल्कुल आप जैसा होना बड़ा मुश्किल है, है ना। चलो ये भी हमने किया। अब उसके बाद जब इन सवालों के जवाब ढूंढ लिए, अब उसके बाद आगे चलते हैं और आगे मेकिंग फ्रेंड्स, दोस्त बनाने। अब मेकिंग मतलब मेक मतलब बनाना, फ्रेंड्स मतलब दोस्त, दोस्त बनाने। अब अब इसको भी पढ़ते हैं, उसके बाद एक होमवर्क आपको दूंगा, ठीक है। Do you think, क्या आप सोचते हैं, क्या आपको लगता है it would be easy, कि ये आसान होगा क्या, फॉर you, आपके लिए। क्या आपको ये लगता है कि ये आपके लिए आसान होगा क्या, टू मेक फ्रेंड्स, दोस्त बनाना। किसको, किसके साथ दोस्ती करनी है, विद समवन, कि ऐसे एक के साथ दोस्ती करनी है, हु, जो कि was very different from you, जो कि आपसे बहुत अलग है। वेरी मतलब बहुत, डिफरेंट मतलब अलग, फ्रॉम you आपसे। क्या आपको लगता है, क्या आपको लगता है कि ये आपके लिए आसान होगा कि आप किसी ऐसे से दोस्ती कर पाए जो आपसे बहुत अलग है? क्या आपको लगता है कि उसका पहनने का तरीका अलग है, उसका बोलने का तरीका अलग है, वो अलग भाषा बोलता है, अलग अलग गेम उसे पसंद है, यानी आपसे बहुत अलग है वो, तो आपको क्या लगता है कि क्या आप उसे आसानी से दोस्ती कर पाएंगे? क्या लगता है आपको? आंसर बताना आपको। अब इसी में रीड the following story, ये आपका होमवर्क है कि इसके बाद जो स्टोरी दी हुई है वो आपको पढ़ना है, एंड थिंक अबाउट this, और ये जो क्वेश्चन है उसके बारे में आपको सोचना है।
कि आपसे बिल्कुल अलग एक आदमी है, बिल्कुल अलग है, आपका, आपका, आपकी क्लास में कोई है, कितना आसान होगा आपका उससे दोस्ती करना। आप ये जब ये स्टोरी पढ़ेंगे तब इस क्वेश्चन को ध्यान में रखना है स्टोरी पढ़ते टाइम। और स्टोरी इसी के बाद दी हुई है, इसी के जस्ट बाद दो बच्चों की स्टोरी है, वो आपको पढ़नी है, ठीक है, और उसका मीनिंग आपको समझना है कि क्या कहना चाह रही है वो स्टोरी। हम नेक्स्ट क्लास में उसे पढ़ेंगे। आज की क्लास को हम यहीं रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए thank you, take care, bye bye.